Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study gloss पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 13 जुलाई से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल कोट है। जिंदगी मुश्किलों से भरी हुई है, हौसला हमें अपने अंदर भरना है। मुश्किलें हर एक इंसान पे आती है, कोई निखर जाता है तो कोई बिखर जाता है। तो आप अपनी मेहनत को लगातार जारी रखिए, आपको सफलता जरूर मिलेगी। इसी मोटिवेशनल कोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has become the new chairman of International Fund for Agriculture Development IFAD के जो नए चेयरमैन है ये कौन बन गए हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं अल्वारो लारियो बन गए हैं। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। डिटेल से बात करें तो International Fund for Agriculture Development की गवर्निंग काउंसिल को स्पेन के अल्वारो लारियो के नए राष्ट्रपति के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। लारियो 1 अक्टूबर 2022 को जो अपना पदभार है ये ग्रहण करने वाले हैं और 4 साल का कार्यकाल पूरा करेंगे। वह गिलबर्ट होंगबो का स्थान लेने वाले हैं जिन्होंने 2017 से संगठन का नेतृत्व किया है। लारियो जो IFAD के सातवें अध्यक्ष होने वाले हैं और एक महत्वपूर्ण समय में संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी का ये नेतृत्व करेंगे जब वैश्विक खाद्य कीमतें बढ़ रही है, जो यूक्रेन युद्ध, जलवायु परिवर्तन और महामारी से प्रेरित है, जिसमें दुनिया के सबसे गरीब देश सबसे ज्यादा प्रभावित है। IFAD की बात करें, International Fund for Agriculture Development, तो इसकी जो स्थापना है ये 1977 के अंदर दिसंबर के अंदर हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है ये रोम इटली के अंदर है। चलिए टॉप 5 इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। New chairman of Financial Action Task Force, तो ये बने हैं T Raja Kumar. New president of International Weight Lifting Federation, तो ये बने हैं Mohammed Hassan Julud. Re director general of World Health Organization, तो ये है Tedros Adhanom. New chief executive of Hong Kong, तो ये है John Lee. New general manager of International Cricket Council, तो ये बने हैं Wasim Khan. Second number question है, Who has won the title of Formula One race Australia Grand Prix 2022 Formula One race Australia Grand Prix 2022 का जो टाइटल है ये किसने जीत लिया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा चार्ल्स लेक्लर के द्वारा जो ये टाइटल है ये जीता गया है। ये फेरारी के ड्राइवर है और मोनाको के हैं। फेरारी के चार्ल्स लेक्लर ने विश्व चैंपियन मैक्स वर्स्टेपेन को हराकर ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स 2022 इन्होंने जीत लिया है। रेड बुल के मैक्स वर्स्टेपेन को दूसरे स्थान पर संतोष करना पड़ा और मर्सिडीज के सात बार के विश्व चैंपियन लुइस हैमिल्टन ने लगातार तीसरी दौड़ को पोडियम तक पहुँचाने के लिए आठवें स्थान से शुरुआत की और तीसरा स्थान इनका हासिल किया इन्होंने। 2022 ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स 10 जुलाई 2022 को ऑस्ट्रिया के स्पीलबर्ग में रेड बुल रिंग में आयोजित फॉर्मूला वन मोटर दौड़ थी और ये फॉर्मूला वन स्प्रिंट प्रारूप का उपयोग करने के लिए 2022 सीजन का दूसरा ग्रैंड प्रिक्स सप्ताहांत ये था। Top five grand prix winners को हम रिवाइज करें तो जो अजरबैजान ग्रैंड प्रिक्स है 2022 ये जीती थी मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा। रेडबुल के ये ड्राइवर है, नीदरलैंड के रहने वाले हैं। और मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2022 जीती है सर्जियो पेरेज ने, ये भी रेडबुल के ड्राइवर है और मैक्सिको के हैं। स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स 2022 है ये मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा जीती गई थी। ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स जीत ली है चार्ल्स लेक्लर ने। मियामी ग्रैंड प्रिक्स जीती है मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, Who has been appointed as the next ambassador of India to Bhutan? Bhutan में भारत के अगले जो राजदूत है ये किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये नियुक्त हुए हैं सुधाकर दलेला। बीस का करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो जो आईएफएस अधिकारी है सुधाकर दलेला, इनको भूटान में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है और ये वर्तमान में वॉशिंगटन डीसी में भारतीय दूतावास में मिशन के उप प्रमुख के तौर पर ये कार्यरत है और इन्होंने नई दिल्ली में भी महत्वपूर्ण भूमिकाओं में काम किया है। 1993 में भारतीय विदेश सेवा में शामिल हुए दलेला ने इजराइल में अपना राजनयिक करियर इन्होंने शुरू किया था और तब से उन्होंने ब्रासीलिया, शिकागो, जेनेवा और वॉशिंगटन में भारतीय मिशनों में इन्होंने काम किया है। भूटान की हम बात करें तो Bhutan is located in the continent of Asia and is a neighbouring country of India और इसकी जो कैपिटल है यह है थिम्फू और यहाँ पे जो करेंसी चलती है ये चलती है नागुल ट्रम और प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे है Lotay Tshering. Four state of India and bordered by Bhutan, तो यह है सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, असम और West Bengal. Which country is called the land of the thunder dragon, तो ये भी कौन सा है, भूटान को कहा जाता है।
फोर नंबर क्वेश्चन है, the maritime exercise named Sea Guardian two has been held between the navies of which two country? Sea Guardian two नामक जो समुद्री अभ्यास है ये किन दो देशों की जो नौसेना है इनके बीच में आयोजित हुआ है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये चीन और जो पाकिस्तान है, चाइना और पाकिस्तान, इनके बीच में हुआ है। हिंद महासागर में नौसेनाओं के बीच सहयोग को बढ़ावा देने के लिए चीन और पाकिस्तान ने समुद्री सुरक्षा खतरों से संयुक्त रूप से निपटने के लिए अपने नए उच्च तकनीक वाले नौसैनिक जहाजों और लड़ाकू विमानों को तैनात करके रविवार को शंघाई तट पर सी गार्डियन टू अभ्यास है ये शुरू किया है। और पीएलए नौसेना के जो प्रवक्ता है कैप्टन लियू वेनशेंग ने कहा है कि चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी नौसेना और पाकिस्तानी नौसेना शंघाई तट के समीप संयुक्त रूप से समुद्री और हवाई क्षेत्र में यह अभ्यास करेगी। इसका जो वेन्यू है यह है शंघाई कोस्ट चाइना और इसका सेकंड एडिशन है। और इसकी जो थीम रखी गई है ये रखी गई है jointly dealing with maritime security threats, इस बार की थीम रखी गई है। चलिए टॉप फाइव मिलिट्री एक्सरसाइजेज को हम रिवाइज कर लेते हैं। Joint special forces exercise Khanjar 2022 has been organised between India and which countries army? तो ये इंडिया और जो किर्गिस्तान की आर्मी है इसके बीच में हुआ है। Bilateral naval exercise named Varun 2022 between India and which countries navy? तो ये इंडिया और जो फ्रांस की नेवी है इसके बीच में होता है वरुण जो एक्सरसाइज है। Indian navy and which countries navy has organised PASSEX 2022? तो ये इंडिया और जो रशिया की नेवी है इसके बीच में ऑर्गेनाइज करवाया जाता है। Ex Dustlik joint training exercise is organised between India and which countries army? तो जो ex Dustlik joint training exercise है ये इंडिया और जो उज्बेकिस्तान की आर्मी है इसके बीच में होता है। और जो लामित्य 2022 जो जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है ये इंडिया और सिक्योरिटी फोर्स जो सेशेल्स की सिक्योरिटी फोर्स है इसके बीच में ऑर्गेनाइज हुआ है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, who has become the new head of Goa Shipyard Limited? Goa Shipyard Limited के जो नए प्रमुख है ये कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गए हैं ब्रजेश कुमार उपाध्याय। डी इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने रक्षा मंत्रालय के तहत एक सार्वजनिक उपक्रम गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में ब्रजेश कुमार उपाध्याय की जो नियुक्ति है इसको मंजूरी दी है। उपाध्याय को पदभार ग्रहण करने की तारीख से पांच साल की अवधि के लिए या अगले आदेश तक जो भी पहले हो इस पद पर नियुक्त किया गया है और वर्तमान में वह उसी संगठन में निदेशक के रूप में ये कार्यरत है।
गोवा की हम बात करें तो गोवा की जो स्थापना है ये 30 मई उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर हुई थी। इसकी कैपिटल है पणजी और यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर है ये है प्रमोद सावंत, बीजेपी पार्टी से है। गवर्नर यहाँ के है P S Sreedharan Pillai, chief justice है Dipankar Datta. Two neighbouring state है महाराष्ट्र और Karnataka. When is Goa liberation day celebrated, तो ये मनाया जाता है 19 दिसंबर को। मेजर स्टेडियम यहाँ पे कौन-कौन से हैं, तो जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम यहाँ पे है, तिलक मैदान जो स्टेडियम है फुटबॉल का ये यहाँ पे सिचुएटेड है। Which is the biggest dam of Goa, तो ये कौन सा है, जो सालोलिम डैम है ये यहाँ पे सिचुएटेड है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, Who has won the men's single title in the tennis tournament Wimbledon Open 2022? Tennis tournament Wimbledon Open 2022 में जो पुरुष एकल का जो टाइटल है ये किसने जीत लिया है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये जीत लिया है नोवाक जोकोविच ने जीत लिया है। 20 का करेक्ट आंसर होगा सर्बिया नोवाक जोकोविच ने निक किर्गियोस पर चार सेट की जीत के साथ में सातवां जो विंबलडन पुरुष खिताब है, 21वां ग्रैंड स्लैम है, ये इन्होंने इनका टाइटल इन्होंने जीत लिया है। विंबलडन चैंपियन 2022 एक ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट होता है जो विंबलडन लंदन यूनाइटेड किंगडम में ऑल इंग्लैंड लॉन टेनिस और क्रॉकेट क्लब के अंदर ये होता है। टूर्नामेंट ग्रास कोर्ट पर खेला जाएगा जिसमें सभी मुख्य ड्रॉ मैच 27 जून से 10 जुलाई 2022 तक ऑल इंग्लैंड लॉन टेनिस और क्रॉकेट क्लब और विंबलडन में ये खेले गए हैं। चलिए टॉप फाइव टेनिस रिलेटेड क्वेश्चंस को हम रिवाइज करें। Who has won the title of tennis tournament ATP 1000 Monte Carlo Masters 2022? जो टाइटल है ये जीता है स्टीफेनोस टी सितसिपास के द्वारा। Who has won the women single title in the tennis tournament Miami Open 2022? तो ये जो टाइटल मिला है ये मिला है ईगा स्वीटेक को, ये पोलैंड की खिलाड़ी है। Which player has won the title of Dubai tennis championship 2022? तो ये मिला है एंड्री रुबेलवे को। Tennis tournament Mexican Open 2022 which player has won? तो ये राफेल नडाल ने जीता है। The title of tennis tournament Argentina Open 2022 who has won? तो ये किसने जीता है? कैस्पर रूड के द्वारा ये जीता गया है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, which has become the first company in India to get the Bureau of Indian Standards certification for selling lithium ion batteries made in India for electrical vehicles. Electrical वाहनों के लिए भारत में बनी लिथियम आयन बैटरी बेचने के लिए भारतीय मानक ब्यूरो प्रमाणन प्राप्त करने वाली भारत की जो पहली कंपनी है ये कौन सी बन गई है? तो इसका करेक्ट आंसर है, तो ये बन गई है जियो डी आई इंडिया बन गई है, हैदराबाद की ये कंपनी है। डिटेल से बात करें तो जो जियो डी आई इंडिया इलेक्ट्रिकल वाहनों के लिए भारत में बनी लिथियम आयन बैटरी बेचने के लिए भारतीय मानक ब्यूरो प्रमाणन प्राप्त करने वाली पहली भारतीय कंपनी ये बन गई है। जिन बैटरियों में एनोड के रूप में लिथियम होता है उन्हें लिथियम बैटरी कहा जाता है और ये वजन के अंदर क्या होती है, हल्की होती है और इन्हें चार्ज करने में दो से चार घंटे का समय लगता है। चलिए टॉप फाइव इंडियाज फर्स्ट को हम रिवाइज कर लेते हैं। Who has become India's first 100% plastic waste natural company? तो ये बनी है Dabur India Limited, which has become the first state in India to start carbon neutral farming method. तो ये बना है Kerala. India's first household hydrogen fueled electrical vessels will be built by which company? तो ये बनने जा रही है Cochin Shipyard Limited, Kerala. India's first organic waste powered electrical vehicle charging station is open where? तो ये बनने जा रहा है मुंबई के अंदर ये बना है। Where has been inaugurated the first rooftop portable solar system in India to develop cities under renewable energy? तो ये है गांधीनगर गुजरात। एट नंबर क्वेश्चन है, who has launched a geo portal named Pariman for the people living in the National Capital Region? राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में रहने वाले लोगों के लिए परिमन नामक भू पोर्टल को किसने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये हरदीप सिंह पुरी के द्वारा लॉन्च की गई पोर्टल है, ये इसका करेक्ट आंसर है। एनसीआर के लिए परिमन के नाम से जाने जाने वाला एक जियो पोर्टल इकतीस आठ दो हज़ार इक्कीस को बोर्ड की चालीसवीं बैठक में श्री हरदीप सिंह पुरी अध्यक्ष एनसीआरपीबी और केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के ये मंत्री के हैं और इनके द्वारा जो ये पोर्टल है ये लॉन्च की गई है। सुदूर संवेदन और जीआईएस प्रौद्योगिकी के प्रभाव उपयोग के उद्देश्य से राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के द्वारा एक वेब जियो पोर्टल विकसित किया गया है, जो शुरू में राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के भाग लेने वाले राज्यों और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र योजना बोर्ड के कार्यकाल के द्वारा ये कार्यालय के द्वारा उपयोग के लिए है। और ये जियो पोर्टल एनसीआर क्षेत्र में विकेंद्रीकृत योजना और प्रबंधन को बेहतर बनाने में मदद करेगा।
पोर्टल में भूमि उपयोग, परिवहन, उद्योग, जल, बिजली, स्वास्थ्य, आश्रय, विरासत और पर्यटन, आपदा प्रबंधन आदि जैसे विभिन्न क्षेत्रों के विवरण को शामिल करते हुए लाइन, पॉइंट और पॉलीगॉन सुविधाओं के रूप में प्रस्तुत लगभग एक परतें इसके अंदर शामिल है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, Where has Prime Minister Narendra Modi launched the Natural Farming Convention 2022 to promote natural farming? प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्राकृतिक खेती सम्मेलन 2022 का जो शुभारंभ है ये कहाँ पर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, इसका जो शुभारंभ है ये गुजरात के अंदर सूरत के अंदर किया गया है। 20 का करेक्ट आंसर है। प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्राकृतिक खेती सम्मेलन 2022 का जो शुभारंभ है ये गुजरात के सूरत में किया है और इस सम्मेलन में हजारों किसान और अन्य हितधारक भी शामिल हुए हैं जिन्होंने सूरत में प्राकृतिक खेती को अपनाने में कामयाबी हासिल की है। टॉप फाइव कॉन्फ्रेंसेस को हम रिवाइज करें। To prepare the road map of the new education policy, where has Prime Minister Narendra Modi inaugurated the All India Education Summit 2022? तो ये हुआ है वाराणसी उत्तर प्रदेश के अंदर। Where is the NATO Summit 2022 organized? तो ये हुआ है मैड्रिड स्पेन के अंदर। Where is the 47th meeting of the Goods and Service Tax Council held? तो ये हुई है चंडीगढ़ के अंदर। Where is the Earth Global Conference of Young Parliamentarians 2022 held? तो ये हुई है शर्म एल शेख के अंदर, इजिप्ट के अंदर। Who has chaired the 25th meeting of the Western Regional Council? तो ये है अमित शाह के द्वारा, होम मिनिस्टर्स है ये हमारे। टेन नंबर क्वेश्चन है, Who has taken over as the MD of National High Speed Rail Corporation Limited? National High Speed Rail Corporation Limited के एमडी के रूप में किसने अपना जो कार्यभार है ये संभाला है? तो इसका करेक्ट आंसर है राजेंद्र प्रसाद ने अपना कार्यभार संभाला है। डिटेल से बात करें तो सरकार के द्वारा भ्रष्टाचार के आरोप पर सतीश अग्निहोत्री को बर्खास्त करने के बाद राजेंद्र प्रसाद को राष्ट्रीय high speed rail corporation limited का प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है और ये नवंबर 2017 से एनएचएसआरसीएल के साथ परियोजना निदेशक के रूप में काम कर रहे हैं और Mumbai Ahmedabad high speed rail परियोजना के सिविल इंजीनियरिंग कार्यों के समग्र प्रभारी ये हैं, जिसे बुलेट ट्रेन परियोजना के रूप में जाना जाता है। टॉप अपॉइंटमेंट्स को हम रिवाइज करें तो जो गेल इंडिया है इसके नए चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं संदीप कुमार गुप्ता। सीबीडीटी के जो नए चेयरमैन है यह नितिन गुप्ता।
और नीति आयोग के जो नए सीईओ है ये बने हैं परमेश्वरन अय्यर। बीएसई के जो नए चेयरमैन है ये बने हैं एस एस मुंद्रा। इसके बाद में बात करें IWF has elected Mohamed Julud has its president for 2022। और चलिए कल के जो एमसीक्यू हैं उन्हें हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, एयर कार्गो फोरम इंडिया के जो नए अध्यक्ष है ये कौन बन गए हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा यशपाल शर्मा बने हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, निर्माण श्रमिकों के कौशल को सुधारने के लिए मिशन कुशल कर्मी नामक कार्यक्रम को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा मनीष सिसोदिया के द्वारा ये शुरू किया गया है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, भारतीय उद्योग परिसंघ ने वर्ष 2022 और 23 के लिए अपने अध्यक्ष के रूप में किसे नामित किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा आर दिनेश को इसके अंदर नामित किया गया है। 20 का करेक्ट आंसर है। फोर नंबर क्वेश्चन है, अमेरिका के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार प्रेसिडेंशियल मेडल ऑफ फ्रीडम प्राप्त करने वाली सबसे कम उम्र की जो महिला है ये कौन बन गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा सिमोन बाइल्स बन गई है। ए इसका करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के नए एमडी और सीईओ कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा पारितोष त्रिपाठी बन गए हैं। ए इसका करेक्ट आंसर है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, getting the bread the Gen Z way to success नामक पुस्तक को किसने लिखा है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये प्रार्थना बत्रा के द्वारा लिखी गई बुक है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अक्षय पात्र फाउंडेशन की नई मिड डे मील रसोई का जो उद्घाटन है ये कहाँ पर किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा इसका जो उद्घाटन है ये वाराणसी के अंदर किया गया है। 20 का करेक्ट आंसर है। एट नंबर क्वेश्चन है, अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण के लिए यूनेस्को के 2003 कन्वेंशन की अंतर सरकारी समिति ने किस देश को चुना है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा इसके अंदर इंडिया को चुना गया है। इसका करेक्ट आंसर है। नाइन नंबर क्वेश्चन है, किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने साइबर वॉल्टेज इंश्योरेंस प्लान को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के द्वारा। 20 का करेक्ट आंसर है। टेन नंबर क्वेश्चन है, किसके द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार पिछले 15 वर्षों में भारत की कुपोषित आबादी घटकर 224.3 मिलियन हुई है? तो ये है यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट। 20 का करेक्ट आंसर है। और ये था आप लोग का कल का StudyGlows क्वेश्चन। राष्ट्रीय जांच एजेंसी के जो नए महानिदेशक है ये कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है दिनकर गुप्ता बन गए हैं। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। टेनिस टूर्नामेंट चारों ग्रैंड स्लैम में 80 मैच जीतने वाले दुनिया के जो पहले खिलाड़ी है ये कौन बने हैं? तो इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा।
ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएंगे और इस लेक्चर की pdf भी आपको यहाँ मिल जाएगी। I hope आपको सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर पसंद आ रहा है तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.